हमारे साथ मौजूद हैं Arun Singh ji, भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय महामंत्री और इसके साथ साथ राज्यसभा के सदस्य भी हैं। वाराणसी आए हुए हैं। पाँच चरण का चुनाव हो चुका है, आपका आकलन क्या है और पूरा होने के बाद क्या कहाँ तक पहुंचेंगे?
जब मतदान हो रहा है तो उन सेंटरों पे जाकर के देखिए तो भारतीय जनता पार्टी की लहर दिख रही है। और मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि अपने 300 से अधिक सीटें आएगी और मोदी योगी जी के नेतृत्व में पुनः सरकार हम बनाने जा रहे हैं, इनमें कोई भी शंका नहीं है। गरीब भाजपा के साथ है, महिला एकजुट भाजपा के साथ है, किसान भाजपा के साथ है, तो पूरा माहौल ही भाजपा में दिख रहा है। जो कभी भी रैली में मैंने देखा टकटकी लगा करके महिलाएं और किसान बिल्कुल आप बोलिए तो देखते हैं, क्योंकि मोदी जी ने गरीबों के लिए बहुत कुछ किया, योगी जी ने भी किया, लगातार उनको राशन दे रहे हैं। जो महिलाएं कभी कल्पना नहीं की थी उनको बैंक अकाउंट खुलेगा, वो बैंक अकाउंट भी खुला और उसमें पैसा भी दिया जा रहा है। किसान, UTTAR PRADESH के किसान को बैंक अकाउंट नहीं था, आज 2 करोड़ 56 लाख किसानों के बैंक अकाउंट खोल के हर बार साल उनके अकाउंट में 6000 रुपये देने का काम हो रहा है। तो इसलिए यह जो गरीब है, किसान है, महिलाएं हैं, इनके उत्थान के लिए जो काम हुआ है, यह वर्ग आज प्रधानमंत्री जी को अपने मसीहा के रूप में देखता है। पिछड़ा वर्ग है, अपना अनुसूचित वर्ग है, अनुसूचित जनजाति के वर्ग है और गरीब विशेष रूप से, यह सभी प्रधानमंत्री मोदी जी के साथ है। UTTAR PRADESH में हम बहुत अच्छी प्रदर्शन होगा।
इसमें कोई दो राय नहीं कि भारतीय जनता पार्टी की जो डबल इंजन सरकार आप कहते हैं बहुत काम किया है, लेकिन इतना काम के बाद भी इतने पसीने क्यों बहाने पड़ रहे हैं, वो भी खासकर प्रधानमंत्री के संसदीय इलाके के आसपास?
देखिए, पसीने बहाने की बात नहीं होती, चुनाव चुनाव होता है और चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता, नेता पूरा जम करके मेहनत करते हैं, जम के प्रचार कर, करते हैं। कोई कार्यकर्ता चैन से नहीं बैठता। वो इसलिए करते हैं कि हमारी और अधिक मार्जिन आए, मार्जिन बढ़ाने का काम करते हैं। आपने देखा पिछली बार किसी के 50,000, 60,000, 40,000 ऐसे मार्जिन से जीत रहे थे लोग। तो इसलिए कार्यकर्ता पूरे चुनाव को गंभीरता से लेते हैं, नेता भी चुनाव को गंभीरता से ले रहे हैं। इसलिए चुनाव पूरा अच्छी तरीके से भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में है। और काशी तो माननीय प्रधानमंत्री जी का संसदीय क्षेत्र है। काशी में जो आता है देखता है। 2014 से पहले की स्थिति थी, आज जो काशी की स्थिति है, दिव्य काशी, भव्य काशी, पूरा काशी में चारों ओर विकास, सड़कों का जाल, अपना अलग-अलग परियोजनाएं, स्टेडियम से लेकर के अलग-अलग परियोजनाएं को देखता है तो लगता है कि काशी के लिए जो प्रधानमंत्री जी ने काम किया, इतिहास के पन्नों में स्वर्णिम अक्षरों से लिखा जाएगा जो नरेंद्र मोदी जी ने यहाँ के लिए काम किया।
चलिए, आप अपने लिए तो 300 प्लस कहते हैं, विपक्ष यानी अखिलेश यादव के लिए कितना कहते हैं?
बाकी जो सीटें बची है बाकी हमारी सहयोगी की आएंगी और बाकी उसके अलावा जो बचेगी उसमें बांट लेंगे आपस में, तो उनका सीटें नहीं आएंगी क्योंकि उन्होंने कभी भी चुनाव में पाँच सालों में मुख्यमंत्री थे, किया क्या वो तो बताएं। पाँच साल जब समाजवादी पार्टी की सरकार थी, सात सौ दंगे हुए, गुंडा माफियाओं का बोलबाला था, जमीनों पे कब्जा हो रहे थे, घोटाले पे घोटाले हो रहे थे, लैपटॉप खरीदे जा रहे थे लेकिन कहाँ जा रहे थे उसका भी पता नहीं था। और जिस प्रकार से UTTAR PRADEsh में भय का वातावरण था, वह आज भी लोग सोचते हैं कि समाजवादी पार्टी के कार्यकाल को तो डर लगता है। तो उस समय का डर आज भी लोगों के मन में है कि ऐसा समाजवादी पार्टी का जो कार्यकाल था बहुत ही काला कार्यकाल था। ये समाजवादी पार्टी मुझको नहीं लगता है कि कुछ भी उसको सफलता प्राप्त होगी। भाजपा को बहुत अधिक सफलता, पहले से अधिक सीट जीतेंगे हम।
ममता बनर्जी भी आ रही हैं बनारस में प्रचार करने, क्या लगता है कुछ असर पड़ेगा?
कुछ नहीं, ममता बनर्जी जी क्या प्रचार करेंगी? ममता बनर्जी जी देखिए, जब कोई किसी की स्थिति खराब होती है तो सोचता है ममता बनर्जी को बुला लो, किसी और को बुला लो। अरे ममता बनर्जी जी तो सदैव जो UTTAR PRADEsh के लोगों का अपमान करने का काम किए हैं। अब ममता बनर्जी जी को एक बार बुला लेने से अखिलेश यादव का क्या कल्याण होगा? उनका प्रच-, उनका प्रचार करने वाला कोई नहीं है। समाजवादी पार्टी में प्रचार करने वाला ही नहीं कोई है। अगर कोई है भी इक्के दुक्के तो उन्होंने क्या किया उपलब्धि के नाम पे बताने का कुछ नहीं है। और ऐसे उल्टे सीधे स्टेटमेंट देना, इमेच्योर स्टेटमेंट,
उप-, उपलब्धि तो बताते हैं कि हमने ये काम किया, इसको योगी जी ने फीता काट दिया,
ना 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 ना, कुछ नहीं किया। कुछ बताया तो क्या किया है? पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का पूरा निर्माण करने का काम, और निर्माण के बाद जो लोग चल रहे हैं, जो तुरंत लखनऊ पहुंच जाते हैं, वह प्रधानमंत्री जी मोदी जी के नेतृत्व में हुआ है, योगी जी के नेतृत्व में हुआ है। तो उन्होंने क्या किया? कोई तो योजना बताएं क्या किया, कितने स्कूल खुलवाए, कितने गुंडा माफियाओं को अंदर बंद किया बताएं तो, कितने उद्योग लगाए, कितने लोगों का पलायन रोका, कुछ, कुछ तो बताएं, कितने लोगों को बिना भेदभाव के नौकरी दिया बताएं तो। नौकरी में बायसनेस करते थे, कुछ तो बताएं क्या किया, कितने घंटे बिजली आती थी ये बताएं। अगर उनकी हिम्मत तो बताएं कि अखिलेश यादव जी के समय कितने घंटे बिजली आती थी। चार से पांच घंटे बिजली आती थी, वो भी कभी दिन में आती थी कभी रात को आती थी।
लेकिन इस बार 300 यूनिट फ्री दे रहे हैं।
क्योंकि उनको मालूम है उनकी सरकार नहीं आ रही है, वह यह वादा कर रहे हैं कि हम आसमान से चांद भी तोड़ के ले आएंगे। जब किसी को मालूम होता है कि सरकार नहीं आएगी तो ऐसे वादा करता है कि आसमान से चांद तोड़ के ले आएंगे। जिनको मालूम है, UTTAR PRADESH की जनता जानती है कि अखिलेश यादव जी के समय में बिजली के कारखाने बंद हो गए थे और सपने में भी अखिलेश यादव अगर मुख्यमंत्री बनते सपने में, तो सपने में ही कारखाने भी बंद हो जाएंगे बिजली के जो चल रहे हैं। तो बिजली आएगी नहीं तो मुफ्त ही मुफ्त है, फिर क्या आगे किसी को बिजली नहीं दो तो सब मुफ्त है। तो प्रदेश की जनता उनके कार्यकाल को जानती है अच्छी तरीके से, तो इसलिए कुछ भी संभावना नहीं है, मान के चलिएगा।
धन्यवाद। तो ये थे Arun Singh जी। आपके अनुसार यदि माने तो भारतीय जनता पार्टी 300 से ऊपर इस बार जा रही, तो वहीं विपक्ष के लिए उन्होंने कहा कि काफ़ी कुछ उनके लिए करने को नहीं है। बने रहिए दिन भर BHARat SAMACHar पे। नीरज जायसवाल के साथ रोहित सिंह, BHARat SAMACHar, वाराणसी।